ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको नौ राशियों का राशिफल बताऊंगा, एक मार्च से तीस अप्रैल तक कैसा रहेगा इन नौ राशियों का भाग्य, पुत्र धन प्राप्ति के लिए, नौकरी के लिए, बिजनेस के लिए समय कैसा रहेगा, ये संपूर्ण जानकारी आज मैं आपको दूंगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें जो भी चैनल पर पहली बार आए हैं, बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें। दोस्तों, एक मार्च से लेकर के तीस अप्रैल तक, यानी ये दो महीने कई राशियों के लिए बड़े भाग्यशाली हैं। इनका जो प्रभाव है बहुत ही ज़्यादा शुभ है, जिनमें से पहली जो राशि है वह है मेष राशि। एक चीज़ का आप ध्यान देंगे, और मैंने आपको पहले भी जानकारी दी थी कि 21 फरवरी से लेकर के 21 फरवरी से लेकर के और 13 अप्रैल तक मेष राशि वालों को विशेष सावधानी बरतनी है। तो 13 अप्रैल तक मिला जुला प्रभाव रहेगा। उसके बाद में 13 के बाद मंगल तृतीय यानी मंगल द्वितीय से हट के तीसरे स्थान में आ जाएंगे और सूर्य उच्च राशि में आ जाएंगे, जिससे आपके पुत्र और धन प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग बन जाएंगे। ये जो समय रहेगा आपके लिए तेरह अप्रैल के बाद में बहुत ही अच्छा रहने वाला है। तो 21 फरवरी तो जा चुकी है और 13 अप्रैल आने वाली है, तो ये आपको संभाल करके प्रत्येक कार्य संभाल करके करना है। दूसरी जो राशि है वृषभ राशि, इसका जो समय है वह उतार चढ़ाव का और शुभ रहने वाला है। 16 मार्च तक व्यावसायिक क्षेत्रों में आपके उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। 17 से शुक्र उच्चस्थ होने से सोची योजनाओं में आपको सफलता मिलेगी। धन लाभ व उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, व्यवसाय आपका बढ़ेगा और पुत्र प्राप्ति के भी चांसेस बनेंगे। अप्रैल के महीने में धन के अच्छे योग बनेंगे। वहीं 10 अप्रैल से शुक्र द्वादश होने से आपके खर्चे भी बढ़ेंगे और धन भी बढ़ेगा। जो भी समस्याएं आएंगी उनका निवारण भी होगा और आपको खुद भी निवारण करना होगा। तो वृषभ राशि के अच्छे योग बने हुए हैं। तीसरी जो राशि है जो मध्यम प्रकार की रहने वाली है और पुत्र धन मामले में बहुत ही उच्च है वो।
गुरु की उच्च दृष्टि रहने से, यानी कर्क राशि, गुरु की उच्च दृष्टि रहने से कार्य व्यवसाय में उन्नति व प्रगति के कुछ मार्ग प्रशस्त होंगे। गृह में कोई मंगल कार्य संपन्न होगा। कुछ बिगड़े कार्यों में विशिष्ट व्यक्तियों से आपको जो लाभ मिलेगा। परिवार में भाई बंधुओं का सहयोग प्राप्त होगा और चोट आदि का भी भय रहेगा, तो इसलिए बाण आदि जो भी चलाएं या सावधानी के साथ में जो आपको कार्य करने हैं। और 11 मार्च की शिवरात्रि है, सभी राशि वाले शिवरात्रि पर विशेष रूप से भगवान शिव जी का पूजन जरूर करें, इससे आपको अच्छा लाभ मिलेगा। और शिवलिंग पर धतूरा अर्पण करने से पुत्र प्राप्ति होती है। शिवलिंग के पंचामृत से अभिषेक करने से पुत्र धन की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर तेल अर्पण करने से शरीर को लाभ मिलता है, रोग निवारण होता है। और शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है। तो शिवरात्रि पर विशेष रूप से आप पूजा करेंगे, आपको लाभ मिलेगा। अगली जो राशि है वह है Singh Rashi. Singh Rashi बहुत ही शुभ रहने वाली है। सूर्य मंगल की दृष्टि रहने से किसी मित्र के सहयोग से बिगड़ा हुआ कार्य बनेगा। विघ्न बाधाओं के बावजूद निर्वाह योग्य धन के साधन बनेंगे और पुत्र प्राप्ति के लिए ये धन आप, ये जो महीना है march April का, ये महीना शुभ है। कुछ खर्च भी बढ़ेंगे। मंगल राहु काल सर्प योग के कारण मानसिक तनाव बढ़ेगा। वाहन चलाते समय मारुति यंत्र का प्रयोग करें, यानी अपने वाहन में मारुति यंत्र लगा करके रखें। सूर्य अष्टमत होने से स्वास्थ्य संबंधित कष्ट हो सकते हैं, ध्यान रखना है आपको। अप्रैल के महीने में सूर्य आपके अष्टम भाव में रहेंगे तो आपको नेत्र संबंधित परेशानी हो सकती है, रक्त विकार या उदर रोग हो सकता है। लेकिन 14 अप्रैल से आपका भाग्य बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि सूर्य उच्चस्थ हो जाएंगे, जिससे आपकी सोची योजनाओं में कामयाबी मिलेगी, व्यवसाय में लाभ मिलेगा और पदोन्नति होगी, सरकारी नौकरी के योग बनेंगे और पुत्र प्राप्ति के लिए भी यह समय बेहद शुभ रहने वाला है। अगली जो राशि है वह है kanya rashi. 11 मार्च से मासांत तक बुध षष्ठमत रहने से बनते कार्यों में विघ्न पैदा हो सकते हैं। परिवार में उलझने, व्यवसाय में परेशानियां रह सकती हैं और विशेष रूप से सावधानी बरतनी है आपको अप्रैल के महीने में। पुत्र प्राप्ति के योग है, लेकिन धन प्राप्ति और परिवार में कलह के योग हैं, इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखना है।
तुला राशि का बहुत ही अच्छा योग है। विद्या कैरियर के संबंध में सफलता मिलेगी, शुभ मंगल कार्य संपन्न होंगे। अठारह से शुक्र उच्चस्थ मीन राशि में आने से बहुत बड़ा लाभ है पुत्र और धन प्राप्ति का। पूर्वार्ध में कार्य क्षेत्र में व्यवसाय बढ़ेंगी, नवीन कार्य की योजना बनेगी, गत दिनों में किए गए प्रयासों में सफलता मिलेगी, परिश्रम में भी जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता मिलेगी और बहुत ही अच्छे शुभ योग हैं तुला राशि के। अगली जो राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के पुत्र धन प्राप्ति के कैसे योग हैं? अत्यंत संघर्षपूर्ण परिस्थितियों के मध्य व्यर्थ की भागदौड़ फिजूल खर्ची से बचना है आपको। विलास आदि कार्यों पर धन खर्च नहीं करना है। कार्यों में बाधाएं आएंगी, ग्रह कलेश भी रहेगा, तनाव भी बढ़ेगा, लेकिन भगवान शिव जी की पूजा आपको करनी है। 6 अप्रैल के बाद आपके जो समय है वह बदलेगा और 6 अप्रैल के बाद आपके धन और संतान प्राप्ति के बहुत अच्छे योग हैं। वही गुरु तृतीय से बिगड़े कार्यों में सफलता मिलेगी, यानी गुरु आपके तृतीय भाव में आ जाएंगे तो वह समय आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। अगली जो राशि है वह है मकर राशि। मार्च में का महीना गुरु शनि का संचार से विपरीत परिस्थितियां रहेंगी, बड़ी कठिनता से निर्वाह योग आय के साधन बनेंगे। मार्च का महीना विशेष सावधानी से आपको निकालना है। वहीं 6 अप्रैल से गुरु का संचार हट जाने से आपका समय जो है बहुत ही बढ़िया शुरू हो जाएगा। वैसे तो सही चल रहा है लेकिन मध्यम प्रकार का है आपका। तो शनिदेव की और शिव जी की आराधना आपको विशेष रूप से करनी है। धन कहीं भी नहीं लगाना है, यहाँ कार्य कर रहे हैं वहीं करते रहें और व्यवसाय में विशेष रूप से ध्यान दें, आलस ना करें और धन को सोच समझ के लगाएं और जो भी कार्य करें परिवार की सहमति से करें। शनिदेव को विशेष रूप से आपको मनाना है और छाया पात्र दान करना है। तो ये थी 8 राशियों की जानकारी। अगले वीडियो में आपको और राशियों की बाकी राशियों की जानकारी प्राप्त होगी।